बट मैं थोड़ा सा इसको आपको और एक्सटेंड कराऊंगा। However, if individual is arriving in India or stay in India during current year, वही तीन बातें कौन कौन सी? फॉर एम्प्लॉयमेंट एक, फॉर बिजनेस और वोकेशन दो, और for any other purpose, any other purpose, जहां पर intention to stay in India is for uncertain period. इस केस में इंडिविजुअल will be considered, ये बहुत बड़ा चेंज किया है इन्होंने आंसर्स में, will be considered as resident in India from the date of arrival in India. बेशक प्रीसीडिंग फाइनेंशियल ईयर में, प्रीसीडिंग फाइनेंशियल ईयर में स्टे लेस देन 182 है, करंट ईयर में, ये करंट ईयर के लिए बात चल रही है, करंट ईयर में यदि वो एम्प्लॉयमेंट के लिए या बिजनेस के लिए या किसी और पर्पस के लिए इंडिया में आया है, either for business, vocation, employment और एनी अदर पर्पस, उस पर्सन को from the date of arrival in India resident मान लिया जाएगा। ये स्टडी मटेरियल ने एक बहुत बड़ा सिग्निफिकेंट चेंज किया है।
और जो मैंने आपको क्वेश्चन डिस्कस कराया था वो इसी पॉइंट पर बेस्ड था। मैं आपको क्वेश्चन दोबारा कराता हूं। वो पहले तो मैंने जस्ट कंपैरिजन के लिए आपको करा दिया था, अब जरा दोबारा से उस क्वेश्चन को देखेंगे तो आपको इसकी क्लैरिटी आएगी कि हाँ, ये इंस्टीट्यूट ने बड़ा एक सिग्निफिकेंट चेंज कर दिया है। इसको नोट कर लें आप जल्दी से, फिर मैं आपको वही क्वेश्चन दोबारा दिखाता हूं। ये नया स्टडी मटेरियल ही अब मैं आपके साथ डिस्कस कर रहा हूं। मिस्टर ए इंडिया में रिजाइड करते हैं financial year 15-16, immediate preceding financial year, less than 182 days. April 1 2016 को एम्प्लॉयमेंट के लिए इंडिया में आए। रेजिडेंशियल स्टेटस क्या होगा ड्यूरिंग द फाइनेंशियल ईयर 16-17? अब इन्होंने वही बात की कि पहले तो लिख दिया here as he come to India on 1 April he primarily can not be considered as person resident in India. क्यों? क्योंकि लास्ट ईयर 182 डेज से कम का था। लेकिन अब आंसर को चेंज कर दिया और कहा however as he has come for employment he will be considered as Indian resident from 1 April 2016। जबकि पहले आंसर कुछ और होता था, पहले आंसर पूरे ईयर का दे दिया जाता था और उस समय पूरे ईयर का आंसर ये होता था he can not be considered as person resident in India during the financial year 16-17। I hope कि ये एक जो डिफरेंस मैंने अब आपको कराया है ये आपको क्लियर हो गया होगा। मैं साइमल्टेनियसली आपको जो आपने पढ़ रखा है वो यहां तक पढ़ा हुआ था, इसके आगे हम कुछ नहीं करते थे, इसके आगे हम अब ये काम करेंगे। ये मैंने आपको यहां पर ये नोटिंग करा दी है, सो अकॉर्डिंगली आप इसमें चेंज कर लीजिएगा। मैंने यहां पर आगे एक बॉक्स बना दिया है चेंज का, चेंज का बॉक्स बना दिया है। और चेंज का बॉक्स आपको कहां मिलेगा? ये हमारी इस अमेंडमेंट क्लास के अंदर कवर है। नाउ अब सेम टाइम पर आपको ये पॉइंट को भी देखना है, यदि पिछले साल 182 डेज से ज्यादा है, क्या इसमें किसी तरह का चेंज है? इसमें कोई सिग्निफिकेंट चेंज तो नहीं है, बट इफेक्ट तो इस पर भी पड़ेगा। कैसे? आपने देखा लास्ट ईयर 182 डेज से ज्यादा का था, करंट ईयर में क्या वो इंडिया से बाहर गया है या इंडिया से बाहर स्टे है इन पर्पस के लिए, इन पर्पस के लिए नहीं है, तो ये पर्सन रेजिडेंट इन इंडिया माना जाएगा करंट ईयर में। इन पर्पस के लिए है तो ये मैंने आपको यही कराया हुआ था, फ्रॉम द डेट जब वो इंडिया से बाहर जाता है तो हम उसको रेजिडेंट आउटसाइड इंडिया मान लेंगे, and up to the date he was in India तो हम उसको इंडिया का रेजिडेंट ही मानेंगे। देन फिर दूसरा पॉइंट था इसमें, पिछले साल 182 डेज से बाहर था इंडिया में, 182 डेज से ज्यादा, करंट ईयर में इंडिया में रह रहा है या बाहर से इंडिया में आया, एम्प्लॉयमेंट के लिए नहीं आया, बिजनेस के लिए नहीं आया, वोकेशन के लिए नहीं आया, एनी अदर पर्पस जिसमें अनसर्टेन पीरियड की इंटेंशन के लिए नहीं आया, अदरवाइज देन लिखा हुआ है। तो एक्सेप्शन में क्या एक्सेप्शन को क्वालिफाई करता है? हाँ, एक्सेप्शन को क्वालिफाई कर रहा है। यस, यस का मतलब ये एक्सेप्शन फुलफिल हो रही है, वो एम्प्लॉयमेंट के लिए नहीं आया, वो बिजनेस के लिए नहीं आया, वो वोकेशन के लिए नहीं आया, ठीक है, फिर तो ये पर्सन रेजिडेंट आउटसाइड इंडिया होगा फाइनेंशियल ईयर की कमेंसमेंट से ही। मैंने ऐसा चेंज इसलिए किया क्योंकि अभी तक तो ईयर के लिए हिसाब से चलते थे हम, ईयर के हिसाब से, लेकिन अब हमें किसके हिसाब से चलना पड़ेगा? अब हमें डेट के हिसाब से चलना पड़ेगा। तो इसलिए मैंने आपको यहां पर भी एक डेट लिखवाई है, from the date of commencement of current financial year, from the date of commencement of, इसको भी कर लो।